दोस्तों, जैसा कि कल की वीडियो में मैंने आप सभी को इन्फॉर्म किया था कि ctet की ऑफिशियल वेबसाइट ctet dot N I C dot in पर उनके द्वारा जो है एक पब्लिक नोटिस जारी की गई थी, जिनमें ये मेंशन किया गया था, आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, उम्मीदवारों की marksheet और योग्यता प्रमाण पत्र भी जल्द ही digilocker में अपलोड कर दिए जाएंगे। तो दोस्तों, बहुत सारे अभ्यर्थी जो है अपनी marksheet, अपनी certificate जो है देख चुके हैं, उन पर शो कर रहा है। जिन लोगों ने अभी तक digilocker को वहाँ पे अपना अकाउंट ही नहीं बनाया है, बहुत सारे अभ्यर्थियों का कमेंट आ रहा था कि मैम कैसे download करें अपनी marksheet या फिर certificate और किस तरह से ये प्रोसेस किस तरह से हम कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, मैं आज आपको पूरा डिटेल में बताने वाली हूँ स्टार्टिंग से, तो बने रहिएगा वीडियो के लास्ट तक। हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Wisdom Master चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, ताकि हर अपडेट जो है आपको टाइम पर मिलती रहे। दोस्तों देखिए, यहाँ पर जो है आपको मैं सीरियल वाइज जो है स्टार्टिंग से बताने वाली हूँ। आप इस तरह से जा कर के आप digilocker में अपनी marksheet और certificate देख सकते हैं, download कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर जाना है। प्ले स्टोर पर जाएंगे तो आपको digilocker वहाँ पे सर्च करना है। digilocker अगर आपके मोबाइल में इंस्टॉल नहीं है तो वहाँ से आपको पहले इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। अगर होगा तो कोई बात ही नहीं है, अगर नहीं है तो आपको वहाँ से इंस्टॉल कर लेना है। दोस्तों आप इंस्टॉल करेंगे तो किस कुछ इस तरह से जो है आपका पेज ओपन होगा, आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। ये आपका पेज ओपन होगा इस तरह से, और यहाँ पे आपको जो है गेट स्टार्टेड, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद से जो है आपका इस तरह से पेज ओपन होगा, साइन इन क्रिएट अकाउंट। तो दोस्तों देखिए, अगर आपने पहले से अपना जो है अकाउंट इस पर बना रखा है digilocker पे, तो आपको बस साइन इन करना है। जिन लोगों ने अभी तक digilocker पर अपना अकाउंट नहीं बनाया है उनको क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करना है, ठीक है। साइन इन का अभी हम आगे देख लेंगे प्रोसेस, बट अगर आपने बिल्कुल बनाया ही नहीं है तो हम लोग क्रिएट अकाउंट पर पहले जाएंगे, ठीक है। अब आगे जो है आपसे यहाँ पे इस तरह पेज ओपन होगा और आपको जो है आधार कार्ड पर जो आपका नेम है वो नेम आपको यहाँ पे डालना है, ठीक है। और दोस्तों आपका जो डेट ऑफ बर्थ उस पर दिया हुआ है आधार कार्ड पर, दोस्तों आपका कोई भी फेक अगर या फिर कोई फेक नेम या फिर आधार नंबर या मोबाइल नंबर कुछ ऐसा अगर आप डालते हैं तो शो नहीं करेगा। आपका जो ओरिजिनल सारी चीज़ें हैं वही आपको यहाँ पे सबमिट करना है। तो आपका जो आधार कार्ड पर नेम होगा वो करना है, डेट ऑफ बर्थ जो आपकी होगी वो करनी है, मेल फीमेल यहाँ पे आपको करना है। इसके बाद जो है आपका जो अपना मोबाइल नंबर है, जो आप फॉर्म फिल करते टाइम आपने ctet का जब फॉर्म फिल किया था तो उसमें जो आपने अपना मोबाइल नंबर सबमिट किया था वही मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे सबमिट करना है। और उसके बाद ये सिक्स डिजिट सिक्योरिटी पिन, ये क्या है दोस्तों, ये आपको खुद बनाना है सिक्स डिजिट का या फिर उससे ज़्यादा का बना सकते हैं, लेकिन उससे नीचे का अगर बनाएंगे तो ये एक्सेप्ट नहीं करेगा। सिक्स डिजिट या फिर उससे ज़्यादा का आप बना सकते हैं, ठीक है, लेकिन उसको याद रखिएगा क्योंकि आगे वही आपको फिर जो है डालकर वहाँ पर सबमिट करना होगा। यहाँ पे ईमेल आईडी आपकी अपनी जो है जो आपने उस टाइम डाली होगी फॉर्म में, वो आपको ईमेल आईडी डालनी है। आधार नंबर जो आपका है वो यहाँ पे डालना है। उसके बाद से है दोस्तों यहाँ पे आपको सबमिट कर देना है, ठीक है। यहाँ जो है आपको सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद आप आगे बढ़ेंगे।
तो आपका जो मोबाइल नंबर है दोस्तों वही मोबाइल नंबर डालिएगा जो जैसा कि मैंने बताया आपके पास हो, ओटीपी उस पर जाएगा और यहाँ पे आपको जो है ओटीपी डालकर यहाँ पे सबमिट कर देना है। यहाँ आपको ओटीपी डालनी है और ये आपको सबमिट कर देना है। फिर आगे से जो आपका ये पेज ओपन होगा और यहाँ पे दोस्तों सेट यूज़र नेम, आपका जो अपना नेम होगा यहाँ पे नेम सबमिट करना है। और कुछ इस तरह से मैं यहाँ पे दिखा दे रही हूँ, जैसे आपका जो नेम होगा वो नेम और इस तरह से at the rate one two three four या कुछ भी आप कर सकते हैं, ठीक है। आपका नेम रहेगा, आगे ये चीज़ आपको लगानी होगी इस तरह से, उसके बाद आप सबमिट कर देंगे, ठीक है। सबमिट करने के बाद दोस्तों अगर आपका जो है सारी चीज़ें करेक्ट होगी तो ये यहाँ पे ग्रीन, ग्रीन कलर का शो करेगा और उस पर ओके कर देना। अगर इस तरह नहीं शो करेगा, इनकरेक्ट दिखाएगा, तो आप जो है यहाँ पे अपने नेम के आगे चेंज कर लीजिएगा जैसा कि मैंने बताया है। इस पर ओके करना है। ओके करने के बाद आगे जाएंगे तो ये आपका पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे गेट स्टार्ट पे फिर से आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों जैसा कि मैंने बताया था, अगर आपने क्रिएट अकाउंट अपना पहले से बना रखा है तो बस आपको साइन करना है। जिन लोगों ने नहीं बनाया है तो उनको नया बनाना है। जैसा कि मैं नया के लिए बता दी हूँ क्या क्या प्रोसेस करना है। अब आपने तो अब बना लिया है तो अब हमें क्या करना है, सिर्फ साइन कर देना है। और अब जिन्होंने जिनका पहले से बना हुआ है वो लोग भी यहाँ से स्टार्टिंग कर सकते हैं। जिनका मैंने बताया है कि इस तरह से बनाना है वो लोग भी यहाँ से स्टार्टिंग कर सकते हैं। अब आपको यहाँ पे साइन इन करना है। साइन इन करने के बाद से इस तरह से पेज ओपन होगा और यहाँ पे जो है दोस्तों आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है जो कि आधार कार्ड से लिंक है, जैसा कि मैंने पिछला सारी चीज़ें बताई हैं। और जो आपने को अपना सिक्योरिटी पिन जो आपने बनाई थी 6 डिजिट का, वो यहाँ पे सबमिट करना है, फिर साइन इन कर देना है यहाँ पे, ठीक है। दोस्तों बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो अपना जो है सिक्योरिटी पिन भूल जाते हैं, तो यहाँ पे इसका ऑप्शन दिया है फॉरगेट सिक्योरिटी पिन। यहाँ पे जो जा कर के आप नया अपना जो है पिन, आ, बना सकते हैं, ठीक है। इसके बाद जो है आप लोग साइन इन करेंगे। साइन इन करने के बाद जो है यहाँ पे ओ टी पी जाएगा, ओटीपी आपके मोबाइल पर जाएगा। फिर उसके बाद जो है आप यहाँ पे ओटीपी डाल करके यहाँ सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद दोस्तों आपका पेज ये ओपन हो जाएगा इस तरह से। यहाँ पे आपका नाम जो है शो करेगा स्क्रीन पर, ठीक है। और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये नीचे दिया होगा इशू डॉक्यूमेंट, इस पर आपको जाना है। इशू डॉक्यूमेंट पर यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे आपको जाना है दोस्तों। उसके बाद से आप सर्च कर लेंगे इस तरह से ctet, आपके सामने फ्रंट पर ही आपको ये शो करेगा central board of secondary education. यहाँ पे आप चाहे तो सर्च करके सर्च जब करेंगे तो ये आपका फ्रंट पर आ जाएगा, नहीं तो नीचे आप स्क्रॉल करेंगे तो उस तरह भी शो करेगा, बट आप सर्च कर लेंगे तो ये स्क्रीन पर आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप जब इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका दे रहा होगा इस तरह का ये ऑप्शन देगा, पेपर फर्स्ट पेपर सेकंड को लेकर के। तो आपने चाहे पेपर फर्स्ट दिया हो या फिर पेपर सेकंड दिया हो तो आप उस पर जाके दोनों दिया है तो दोनों पर करिएगा। अगर आपने पेपर फर्स्ट दिया है तो सिर्फ पेपर फर्स्ट देख सकते हैं, सेकंड दिया होगा तो सेकंड देख सकते हैं, ठीक है।
इसमें से एक होगा marksheet के लिए आपका, ठीक है, जिसमें marksheet शो करेगी, एक होगा certificate शो करेगा, ठीक है। तो इसको यहाँ पे आपको देखना ज़रूरी है क्योंकि दोस्तों पता है जब आगे आप किसी फॉर्म के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपने जब जो ctet का मार्च में जो रिज़ल्ट निकला है तो वो जब रिज़ल्ट आपका निकला है उस टाइम, तो दोस्तों जो रिज़ल्ट निकला था तो उसमें क्या है, आपका जो certificate नंबर है उसमें शो नहीं करता है। यहाँ से जब तक आप download नहीं करेंगे तो आपका certificate नंबर जो है पता नहीं चलेगा। तो इसमें आपको एक marksheet मिलेगी और आपका एक certificate, ठीक है, certificate पर ही आपका नंबर शो करेगा। तो यहाँ पे आप दोनों दोनों को download करिएगा, ठीक है, marksheet भी और certificate भी। अब आगे देखते हैं यहाँ पे जो है दोस्तों, जब आप वहाँ पे ओपन करेंगे ना तो आपका जो है यहाँ पे नाम, आ, जो आधार कार्ड पर आपका नाम है वो यहाँ पे सबमिट करना होगा और आपका जो रोल नंबर है वो यहाँ पे आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। आपको यहाँ पे अपना नाम और यहाँ पे रोल नंबर और सेलेक्ट ईयर मंथ यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे ना तो आपका जो जो आपने एग्ज़ाम दिया है दिसंबर 2022 वहाँ पे शो करेगा। आ, जैसा कि आपका दिसंबर 2022 से स्टार्ट हुआ था और सात फरवरी तक लास्ट सात फरवरी 2023 तक चला एग्ज़ाम। तो जो सबसे जो फ्रंट पे होगा मतलब दिसंबर 2022 शो कर रहा होगा तो आपको उस पर क्लिक करना है, नहीं तो अगर 2023 शो कर रहा होगा तो आप उस पर भी चेक कर सकते हैं। वैसे दिसंबर 2022 ही करेगा तो आपको उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप जो है गेट डॉक्यूमेंट पर जाएंगे, इस पर क्लिक करेंगे तो आपका जो है इस तरह से सारा जो है आपकी marksheet certificate अगर आपने download कर ली है तो आपका स्क्रीन पे जो है इस तरह से पूरा शो करेगा। तो यहाँ से आप जो है ये सारी चीज़ें इस तरह से देख सकते हैं, जैसा कि मेरे में शो करने लगता है तो आप लोग में भी इस तरह शो करेगा और आप लोग उसे देख सकते हैं। आपके मोबाइल में सेव रहेगा दोस्तों तो ये हमेशा रहेगा, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि कोई दूसरा आपका देख सकता है, क्योंकि यहाँ पे आपका जो आधार नंबर है सारी चीज़ें आधार नंबर से लिंक है। ऐसा नहीं है कि आप अपने जो अकाउंट बनाए हैं उसमें किसी अदर की marksheet भी देख सकते हैं या download कर सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप सिर्फ अपने जो आधार कार्ड से, अपने नाम से, अपने रोल नंबर से सिर्फ अपना ही कर सकते हैं, किसी और का नहीं कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो गई हैं और जो है अब आप I hope कि ये सारी चीज़ें समझ चुके होंगे। बाकी आपके मन में अब जो भी डाउट होगा आप लोग कमेंट का बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि हर स्टूडेंट तक पहुंच सके और जो भी उनके मन में डाउट है, कन्फ्यूज़न है वो दूर हो सके। तो दोस्तों प्लीज़ आप लोग जो है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो बस इतना ही इस वीडियो में, मिलते हैं अब नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, खुश रहिए, thank you.